यो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है? आप सभी को दिल से वेलकम करते हैं Craftersmc skyblock की एक और न्यू वाले वीडियो पर। सो गाइस, क्या होगा अगर आपके पास लाइफ टाइम के लिए फ्लाइंग वाला एबिलिटी मिल जाएगा? और इसके अलावा बहुत सारे बंदे जो हैं वो पिगी बैंक यूज़ करते हैं। आप आपको पता होगा कि अगर आप पिगी बैंक यूज़ करते हो तो इनकेस आप आ, कभी मर जाते हो मॉब से फाइट करते हुए, स्लेयर करते हुए, तो आपका पैसा नहीं जाता है। बट क्या होगा कि अगर आप ऐसा कुछ पेट रखो जिससे आप उड़ भी सकते हो और पिगी बैंक की ज़रूरत कभी ना पड़े लाइफ टाइम के लिए। यस गाइस, तो मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर phoenix pet के बारे में। यस, आपने सही सुना, काफ़ी ज़्यादा दिनों से भाई लोग जो है वो मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे phoenix pet कहाँ से ले सकते हैं, कैसे ले सकते हैं। मैं पूरा इस वाले एपिसोड में आपको बताने वाला हूँ क्या रियलिटी होने वाला है, डैमेज वगैरह से लेके कैसे फ्लाई हो सकते हो। इसके अलावा जो बैंक प्रोटेक्शन है, मरते हो तो भी आपका जितना भी पैसा है आपके पर्स पर वो कहीं कुछ जाने वाला नहीं है। ओके, सो चलो गाइज जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखो phoenix pet होता क्या है। सबसे पहले तो ये जो पेट है ये कॉम्बैट रिलेटेड पेट है, यानी कि आप स्लेयर वगैरह करोगे तो ये आपके लिए काम देने वाला है। कैसे काम देगा ये, दरअसल होता क्या है कि इसके दो वर्जन आते हैं। सबसे पहले एक एपिक और दूसरा लेजेंडरी। एपिक जो आप हाईएस्ट कर सकते हैं, इसमें आपको एक्चुअली होता क्या है कि जब ये पेट आप, ओके मेरा पेट कहाँ गया है, है ना, ओके ए, छोटू इधर आ जाओ। तो यहाँ पर होता क्या है कि अगर आप वो पेट इक्विप करते हो, एपिक की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये आपको डिफेंस देता है, जो कि डिफेंस सही में अच्छा चीज़ है। सिक्सटी का डिफेंस देगा, इंटेलिजेंस जो होता है ये आपको वन फिफ्टी देने वाला है। ओके, बाकी एबिलिटी वगैरह की बात करें, जैसे कि मैं बोला अगर आप वो पेट लगाते हो, बाकी मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ आप वो पेट पा सकते हो, कैसे कैसे आपको स्ट्रगल करना है, वो सब चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। ओके, तो ये पेट अगर आप यहाँ पर इपिक मैक्स कर लेते हो या फिर नहीं भी करते हो, ठीक है, मान लो इसका दो ही वर्जन आता है, एक इपिक और लेजेंडरी, कॉमन अनकॉमन वगैरह ये सब आता नहीं है। तो यहाँ पर ऐसा भी समय आता है जब हम लोग स्लेयर कर रहे होते हैं तो हमें लगता है कि भाई और दो सेकंड एक्स्ट्रा मिल जाता तो हो सकता है हम मॉब को मार सकते थे या फिर भाग सकते थे। ओके, तो ऐसे में आपको यहाँ पर गाइस कुछ समय देता है जिससे आप बच सकते हो। इसमें होता क्या है कि जब आप मरने वाले रहते हो तो ये इम्यून करके आपका डिफेंस एक्स्ट्रा बढ़ बढ़ा देता है कुछ सेकंड के लिए। ओके, जो कि यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर एक छोटा सा मिनी चांस आप बोल सकते हैं आप बचने के लिए। इसके अलावा एक और एबिलिटी इसमें आता है, वो है गाइस फोर्थ फ्लेयर। ये phoenix pet जब आप बेसिक लेवल पे रहोगे तो होता क्या है कि जब आप फोर मिली अटैक मारोगे ना तो ये गाइस यहाँ पर वन परसेंट एक्स्ट्रा गाइस, एक गुना एक्स्ट्रा आपका वन पॉइंट वन फोर एक्चुअली आपका क्रिटिकल डैमेज को बढ़ा देता है गाइस दो सेकेंड के लिए। बट वो इग्नाइट कर देगा मॉब को, एक्चुअली इग्नाइट करके उसको आ, आपका जितना भी डैमेज है उसको मल्टीप्लाई कर दो 1.14 क्रिटिकल डैमेज से, और वो दो सेकंड तक के लिए वो मॉब को इनडायरेक्टली आप सिंपल आसान भाषा में बोलो तो दो सेकंड के लिए एक्स्ट्रा उसको डैमेज देगा। बट यही अगर आप phoenix pet को एपिक की बात ओनली कर रहा हूँ है ना, मैं लेजेंडरी की अभी हम लोग बात नहीं कर रहे हैं, इसे जब आप मैक्स कर दोगे पेट सौ लेवल का तो ये क्या करेगा कि ये जो 10 डिफेंस आपको दे रहा था वो आपको 20 डिफेंस देने वाला है जब आप मरने वाले रहोगे तो। ओके, और साथ ही साथ ये दो सेकंड के लिए 20 डिफेंस एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। आ, आप ये बोल सकते हो कि आपको एक चांस देगा आप बचने का, या फिर उसी टाइम में आप कुछ भी हीलिंग वगैरह कर सकते हो। दो सेकंड भी काफ़ी ज़्यादा होता है जब आप स्लेयर वगैरह कर रहे हो तो। इसके अलावा एक और एबिलिटी है जो कि मैं बोला, आप अगर मिली स्ट्राइक करते हो फोर मिली स्ट्राइक, तो ये गाइस मॉब को इग्नाइट कर देगा और आपका जो डैमेज है ना क्रिटिकल डैमेज उसे पंद्रह गुना कर देगा। मान लो आपका यहाँ पर बीस बीस हज़ार का डैमेज है तो बीस ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन का डैमेज कितना होगा क्रिटिकल डैमेज, वो उसको चार सेकंड के लिए पड़ेगा। बट चार सेकंड भी काफ़ी ज़्यादा होता है गैस। ओके, बहुत सारे बंदे मुझे लगता है बीस से तीस हज़ार का डैमेज तो आप सभी भाइयों के पास है। तो ये क्या करेगा कि बीस या फिर थर्टी के इंटू गैस यहाँ पर फिफ्टीन करो। ओके, तो मुझे लग रहा है कि एक लाख से ज़्यादा का डैमेज गाइस वो चार सेकंड उसको करने वाला है। यानी कि मान लो एक लाख का डैमेज भी होता है तो वो चार सेकंड भी अगर इग्नाइट मारेगा उस मॉब को, उस बॉस को, तो गाइस चार लाख का आप डैमेज दे सकते हैं ओनली चार सेकंड के लिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ओके, इसके बाद मान लो ये पेट को आप यहाँ पर अपग्रेड करते हो। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ये पेट पाओगे कहाँ से। ओके, सबसे पहले क्योंकि बहुत सारे बंदे यही भाई कंफ्यूजन है भाई कहाँ से मिलेगा जिससे हम लोग पा सकते हैं। सबसे पहले बेसिक सा चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये कोई एनपीसी पर अवेलेबल नहीं है कहीं पर भी। ये जो फ्लैश सेल होता है पीछे में, यहाँ पे भी अवेलेबल नहीं है। मैं भी ऑप्शन पर मैं चेक नहीं किया हूँ, शायद से होगा तो हो सकता है, आ, मुझे नहीं लगता गाइज होगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रेयर है। कैसे रेयर है वो भी मैं बता रहा हूँ। ओके, और इसके अलावा ऑप्शन देख लेते हैं क्या, मुझे नहीं लगता गाइस ऑप्शन, आप लोग देख लेना ऑप्शन पर होगा तो। देखो इससे पाने के लिए क्या करना है, कुछ नहीं, मैं आपको एक बेसिक सा फंडा बताऊं। आप ना स्लेयर एक्टिवेट कर लो। एक्चुअली होता क्या है कि इसे पाने के लिए आपको मॉब को मारना होगा, तभी जाके रियर ड्रॉप है, कितना परसेंट का रियर ड्रॉप है वो हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल आप आओगे, मॉब वगैरह को मारोगे, बट उससे अच्छा आप क्या करोगे पता है, स्लेयर एक्टिवेट कर दोगे तो आपका दो चीज़ बढ़ जाएगा। आपका एक तो आप मन मन में गाइस एक आपका लक रहेगा तो आपको यहाँ पर phoenix pet मिलेगा। अगर दूसरा क्या है कि अगर मान लो नहीं रहा लक, कोई बात नहीं, तो आप क्या करोगे, आपका स्लेयर कहीं ना कहीं इंक्रीज होने वाला है। मैजिक फाइंड अच्छा है तो आ, मुझे लगता है आपका मैजिक फाइंड अच्छा होने से आप ज़्यादा जल्दी से पा सकते हो। कोई भी मॉब आपको मारना होगा। यहाँ आप ये मत सोचना कि ओनली ज़ॉम्बी को मारने से होगा। अगर आप यहाँ आने से मरते हो तो कोई भी न्यू भी बंदे हो तो आप कुछ नहीं गाइस, आपको स्पाइडर हो या कुछ और भी चीज़ें जो है वो आप इजीली कोई भी मॉब हो उसे आप मार सकते हो। नॉर्मल मॉब वगैरह को से लेके किसी भी चीज़ों को आप इजीली मारो, उससे रेयर ड्रॉप होगा। बट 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 एक और चीज़ आपको ध्यान यहाँ पर देना होगा, ये कैसे रेयर ड्रॉप है। अगर आपको इपिक चाहिए तो यहाँ पर जो परसेंटेज है पेट मिलने का वो है ज़ीरो पॉइंट यहाँ पर फाइव टाइम ज़ीरो फिर वन सेवन परसेंट, यानी कि छः मिलियन में एक शायद से मिल सकता है, ऐसा बोला जा सकता है, ठीक है। अगर आप छः मिलियन मॉब को मारते हो, मतलब ये वाला मॉब को छः मिलियन, भाई पागल हो जाओगे, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर शायद से ये उम्मीद है कि एक आपको मिल जाए, ओके, या फिर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इतना भी मिले, क्योंकि ये रेयर ड्रॉप है तो ये इतना में एक परसेंट मिलने का चांसेस है। बहुत सारे बंदे जो हैं जिनको भी मिला है, मुझे लगता है उनका लक हो सकता है कि वो पहले भी मिलेगा। ये ऐसा नहीं होता है कि ये जो यहाँ पर छः मिलियन मॉब है तभी जाके आपको मिलेगा, ऐसा नहीं। आपका लक हुआ तो ऐसा भी है कि आप कुछ मॉब मार रहे हो या फिर नॉर्मल कुछ कर रहे हो और उसके बाद भी मिल जाए, ये रेयर है। तो कुछ भी आप बोल नहीं सकते हो गाइस, मिलेगा या फिर नहीं। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप छः मिलियन मॉब को मारे फिर भी आपको एक भी नहीं मिला, ओके, ये होता है दिक्कत। बाकी अगर आपको लेजेंडरी, ये मैं जैसे कि बोला ड्रॉप में ही चाहिए होता है, ड्रॉप में ही ये मिलता है, तो अगर आपको लेजेंडरी चाहिए तो आपको गाइस तीस मिलियन मॉब को मारना होगा भाई। तीस मिलियन भाई बहुत ज़्यादा होता है, तीन करोड़, ओके। तो उतने मॉब को अगर आप मारोगे तो भाई पागल हो जाओगे, ओके। तीन करोड़ मॉब भाई कहाँ से पाओगे, मतलब इतना कैसे मार सकते हो। तो इतना में अगर आप मारते हो तो आपका चांस होगा कि यहाँ पर एक लेजेंडरी phoenix pet आपको शायद, मैं शायद वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, शायद से आपको मिल जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको पहले भी मिल जाए। तो यहाँ पर हम लोग बात किए लेजेंडरी पेट का, थोड़ा सा इसका फीचर्स के बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं। वैसे मैं बोला था कि आप उड़ सकते हो, तो भाई मैं अभी तक तो बताया नहीं हूँ कैसे उड़ सकते हो। तो यहाँ पर होगा क्या, कि इसका भी वही सेम है, ये भी आपको डिफेंस 60 ही मैक्स देगा और इंटेलिजेंस गाइस 150 आपको देने वाला है, सेम जैसे कि आपको यहाँ पर दे रहा था इपिक वाला पेट। ओके, ये दोनों में कोई यहाँ पर अलग नहीं है, अलग क्या है वो आपको बता रहे हैं। ये जब आप मैक्स करोगे, ओके, तो जब आप मरने वाले रहोगे तो आपको इम्यून कर देगा, 30 का एक्स्ट्रा आपको डिफेंस देगा और 2 सेकंड के लिए देने वाला है, जो कि मैं आपको जैसे बोला 2 सेकंड भी काफ़ी होता है, आप हील अप वगैरह कर सकते हो या फिर वहाँ से आप यहाँ फॉल बैक करना चाहते हो, भागना चाहते हो तो भी आप भाग सकते हो जब आप किसी मॉब वगैरह को मार रहे हो तो। ओके, या फिर यहाँ पर अगला जो एबिलिटी है वो है कि अगर आप 4 मिली स्ट्राइक मारते हो तो ये मॉब को इग्नाइट कर देगा और जैसा कि मैं बोला ये 15 गुना एक्स्ट्रा गाइस डैमेज देने वाला है। वो 4 सेकंड के लिए डैमेज दे रहा था एपिक पेट, ये गाइस आपको एक्स्ट्रा और 5 सेकंड के लिए डैमेज देने वाला है। तो जैसे मैं बोला, मान लो आपका 1 लाख का ही डैमेज, मान लो कम ही मानते हैं, 1 लाख का ही वो इग्नाइट मार रहा है, डैमेज हो रहा है उस बॉस को या नॉर्मल बॉस को। ये छोटे-छोटे ये मॉब को तो भाई एक ही बार में मर जाएंगे, बॉस का ही मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। मान लो यहाँ पर, अ, 3 मिलियन 4 मिलियन का बॉस है, मान लो उसे आप मार रहे हो, ओके, तो ये 5 सेकंड तक इग्नाइट कर देगा। आपका क्रिटिकल डैमेज जितना है ना सीडी, उसको 15 इंटू मल्टीप्लाई कर दो। मान लो वो 1 लाख भी अगर आपको डैमेज दे रहा है तो 5 सेकंड गाइज, यानी कि आपका यहाँ पर 5 लाख का डैमेज पर, अ, सेकंड, 1 लाख का डैमेज करके 5 लाख डैमेज आपके सोर्ड से आप दे सकते हो भाई। सोचो ये होता है फिनिक्स, ये काफ़ी ज़्यादा ओवर्ड पावर phoenix pet है गाइस। ओके, अभी तक का सबसे ओपी रियरेस्ट मतलब जहर वाला अगर कॉम्बैट पेट की अगर मैं बात करूं तो phoenix pet है, जो कि मुझे लगता है चुनिंदा बंदों के पास होगा, नॉर्मल आप मॉब मार के ले सकते हो। ओके, इसके साथ ही जब आप लेजेंडरी पेट पा जाते हो, गलती से, गलती से मैं बोलूँगा, ओके, क्योंकि ये लक्की है, अगर आप पा जाते हो तो आप यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है मैजिक बर्ड का एक एबिलिटी मिल जाएगा, क्योंकि आप phoenix pet यूज़ कर रहे हो। यानी कि यहाँ पर लिखा है you may always fly on private island. यहाँ का ये जो वर्ड लिखा है मुझे थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजन लग रहा है। यहाँ पर अगर लिखा हुआ रहता you can always fly on private island तो सही होता, बट you may यानी कि आप यहाँ पर अपने आइलैंड पे उड़ सकते हो, ये बोल रहा है, शायद उड़ सकते हो लाइफ टाइम के लिए, कंफर्म अभी तक नहीं है। मे बी इन फ्यूचर मुझे लगता है phoenix pet का ये जो उड़ने वाला एबिलिटी है वो शायद से वो कूल डाउन कर दे, क्योंकि अभी उड़ने वाला जो एबिलिटी है सिर्फ और सिर्फ गाइस यहाँ पर आपको आ, कोई भी रैंक वगैरह लेते हो तभी आप उड़ सकते हो, वरना आप उड़ नहीं सकते हो। तो शायद से ये पेट वगैरह जब ज़्यादा हो जाएगा सभी बंदों के पास तो मैं भी ऐसा हो सकता है कि ये उड़ने वाला एबिलिटी को वो बंद कर दे या कूल डाउन कुछ भी लगा दे, क्योंकि यू में फ्लाई लिखा हुआ है तो शायद से ऐसा हो सकता है। इसके अलावा एक और फीचर्स आपको मिल जाएगा यहाँ पर एबिलिटी, वो है गाइस इटरनल कॉइन्स। इससे क्या होगा कि आप जितना बार मरो, कहीं पे भी मरो गाइस, आपका एक पैसा, एक रुपया भी पैसा जाने वाला नहीं है। ओके, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। अगर आप पिगी बैंक यूज़ करते हो तो आपके लिए पिगी बैंक गाइस फीका पड़ जाएगा, पिगी बैंक का कोई ज़रूरत नहीं लाइफ टाइम के लिए। आप अगर ये पेट यूज़ करते हो तो गाइस वैसे भी कॉम्बैट में ही हम लोगों को पैसा ज़्यादा जाता है, मरते हैं या कुछ होते हैं। ओके, तो यहाँ पर अगर आप मरते हो तो कोई डरने की बात नहीं है, आपको आपका पैसा जितना था गाइस उतना हमेशा रहेगा। ओके, तो ये था गाइस phoenix pet, जो कि मैं अगेन दोहरा देता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है, मॉब को मारना है, कोई भी मॉब हो, कुछ भी मॉब में बहुत सारे आते हैं, काव वगैरह से लेके मंकी वगैरह, रैबिट वगैरह, ज़ॉम्बी वगैरह से लेके कुछ भी मारो। जैसे मैं बोला छः मिलियन में एक मिलियन का चांसेस है, और दूसरा गाइस आपका आ, तीस मिलियन पे एक मिलने का चांसेस है, जो कि आपको भी पता है कितना ज़्यादा हार्ड है, काफ़ी ज़्यादा हार्ड है गाइस। ओके, सो जो भी बंदे हैं, अगर आप किसी से बाय करना चाहते हो तो मैं भी आप बाय वगैरह कर सकते हो, बट हाँ अगर आप बाय करते हो तो ये वर्थ इट होने वाला है। पैसा वसूल जिसको हम बोलते हैं, वो आप ये phoenix pet आपको वो दे देगा। पैसा कमा के तो नहीं देगा, बट गाइज उस पैसे में जितना एबिलिटी वगैरह यूज़ होता है ना गाइज, वो आपको ज़रूर से ज़रूर दे देगा। मतलब लगेगा कि भाई मैं जितना भी पैसा लगता है 200-300 मिलियन जितना में भी आप ये पेट को बाय करोगे, लगेगा कि हाँ भाई ये मैंने बाय किया है इतना पैसा में। ओके, तो ये था phoenix pet, आ, जो कि थोड़ा सा हार्ड है, थोड़ा नहीं मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा हार्ड है मेरे जैसे बंदों के लिए गाइज। यहाँ पर रीपर का आर्मर बन नहीं रहा है और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ phoenix pet के बारे में। ओके, बाकी होप उम्मीद करते हैं गाइज, बाकी कुछ कंफ्यूजन लगता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ। बहुत सारे भाई लोग जो है वो मुझे पूछ रहे थे आ, कुछ दिनों से स्ट्रीम वगैरह, कल भी पूछ रहे थे कि भाई phoenix pet जो है वो कैसे लें। सो इस वजह से मैं सोचा चलो आप सभी भाइयों के लिए बता दूँ, आपको कम से कम जानकारी होना चाहिए कि कैसे मिलता है। बाकी मिले ना मिले एक अलग बात है, बट आपको एक प्रोसेस पता होना चाहिए कि कैसे मिल सकता है। ओके, मैं भी हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देख रहे हो उसके बाद मेरे जितने भी सब्सक्राइबर, हो सकता है एक आध सब्सक्राइबर को लकीली मिल जाए। अगर किसी को भी ऐसा मिलता है सो प्लीज़ गाइस आप कमेंट करके बता दोगे ओके, क्योंकि आपका एक कमेंट से भाई मेरे जितने सब्सक्राइबर हैं वो सारे मोटिवेट हो सकते हैं, है ना। तो चलो गाइस मिलते हैं इसी तरीके के और भी बेहतरीन एकदम जहर वाले वीडियोस के साथ। अभी के लिए good bye and love you all.